लीडर जो है उसने नेतृत्व किया और वो सबसे फ्रंट के अंदर सब लोगों के बीच में लड़ा और उसने बाकी लोगों को बताया कि लड़ना ऐसे होता है। ओके ग्रेट।
उसके पास 300 आदमी थे, लेकिन वो परफेक्टली ट्रेन थे। उसको हिसाब से उसको अ, काम दे दिया था, वही हिसाब से सबने किया तो क्या है पूरा अ, सामने वाले के टारगेट कर सके अच्छे से।
सामने जो थे वो 10 लाख लोग थे और 10 लाख सेना के सामने लड़ने वाले जो लोग थे वो खाली 300 थे, लेकिन एक इंसान जो था वो 1 लाख के बराबर था।
हाँ, वे 300 थे।
तो उसके हिसाब से जितने लोगों को उनको खत्म करना था उन्होंने एक स्ट्रेटजी अपनाई और हर बंदे ने अपना बेस्ट दिया, जिससे वो सारे लोग मारे गए। यस, सो ये वीडियो दिखाने का पीछे का पर्पस ये है, कई बार हमारे माइंड में ऐसा होता है कि मेरी team में काम करने वाले 5 लोग हैं, 10 लोग हैं, 15 लोग हैं, 20 लोग हैं, तो इतने इनफ है और इतने से मैं जंग जीत जाऊंगा। ऐसा जरूरी नहीं है। आपको यह देखना पड़ेगा आपकी team में काम करने वाला जो पर्सन है उस पर्सन को आपने कैसे तैयार किया है और उस पर्सन की कैपेसिटी क्या है, क्षमता क्या है, क्या वो क्षमता आपके लेवल के बराबर है, क्या आपको ऐसा महसूस होता है? अगर नहीं है तो अभी भी team को प्रॉपर तरीके से अलाइन करने की आवश्यकता है, क्योंकि कई लोगों को ये फील होता होगा हम काम करते हैं तो रिजल्ट 100% आता है, team काम करती है साला रिजल्ट नहीं आता है। होता है फील? क्यों? क्योंकि हमारी एफिशिएंसी जिस लेवल की होती है हमारी कंपनी को लेकर, उस लेवल का माइंडसेट हमारे लोगों का होता नहीं है। तो वहां पर जब team मैनेजमेंट की बारी आती है ना, वो होती नहीं है। देखते हैं क्यों नहीं होती है और ये करने के पीछे का कारण क्या रहता है। हम अपनी team को मानते क्या है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी team आपके लिए क्या है, एसेट है कि लायबिलिटी है? कितने लोग एसेट बोल रहे हैं, एक बार जोरदार हाथ खड़ा कीजिए। कितने लोग बोल रहे हैं भाई ये लायबिलिटी है, वो अब हाथ खड़ा कीजिए। लायबिलिटी है, ओके। जो लोग एसेट बोल रहे हैं, मेरा इनको क्वेश्चन है, कैसे सर एसेट कैसे?
જે team છે એ આપણે કમાઈને ધંધો વધારીને આપશે એટલે.
Team जो है वो हमें कमा के दे रही है,
જો team છે તો એના થ્રુ જ આપણે એને જ મેનેજમેન્ટ કરવાની છે કે તો એ જ આપશે. એવું નથી કે ભાઈ આપણે એને જિમ્મેદારી કે એને કરીએ, એને આપશું તો જ આપને એ સામે હશે.
उनको जितना देंगे उतना ही ज्यादा वो अपने को रिटर्न करेंगे। ओके ग्रेट। और team एसेट कैसे?
team પરફોર્મ નહીં કરે તો આપણે ગ્રો નહીં કરી શકીએ.
तो वो एसेट कैसे? मेरा सवाल ही है।
નહીં નહીં, ટીમથી જ આપણો બિઝનેસ આવશે ને. ટીમ કરશું તો આપણો બિઝનેસ, આપણું વિઝન ઓકે થશે, આપણો ગોલ પૂરો થશે.
ओके ओके, अब मैं पूछूंगा team जो है वो लायबिलिटी, मैम बोले लायबिलिटी, लायबिलिटी कैसे मैम?
क्योंकि उसको जो प्रॉब्लम है वो हम सॉल्व करेंगे तो वो कंपनी में प्रॉपर तरीके से काम कर पाएगा। तो वो हमारी जिम्मेदारी के वो ठीक से रहेगा तो हमारी कंपनी ठीक से रह पाएगी।
ओके, मतलब वो कहीं ना कहीं हमारे लिए जिम्मेदारी है, जिस जिम्मेदारी को हमें निभाना है और उनके प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करना है। जितने भी लोगों ने बोला कि team जो है वो अपने लिए एसेट है, और जितने ने भी बोला team जो है वो अपने लिए लायबिलिटी है, अब मैं फाइनल आंसर आपको बताना चाहूंगा, team जब आती है ना आपके साथ तो वो एक लायबिलिटी लेकर आती है, क्योंकि वो एक जिम्मेदारी के साथ आपके साथ जुड़ेगी। लेकिन उस team को जिम्मेदारी से एसेट में कन्वर्ट करना एक, एक लीडर का जो होता है ना, वो एक गुण होना चाहिए जो आप लोगों को अपने अंदर बिल्ड करना है। क्लियर? ऐसे देखने जाए तो दोनों हैं, लेकिन हमें जो अपनी लायबिलिटी है उसको हमें अपनी एसेट्स बनानी है। एक लीडर का काम है। वो कैसे होता है और वो क्यों होता है उसके ऊपर आगे बात करते हैं। पहले हम समझते हैं कि लायबिलिटी अगर है या एसेट अगर है तो वो कैसे है। तो जैसे बहुत सारे लोगों ने यहां पर आंसर दिया कि हमारे लिए वो एसेट्स है, तो उसका पहला कारण क्या निकल कर आता है? Source of happy customers. Happy customer बनाना, ये आपने लेवल पर अगर आप बनाने जाओगे तो लिमिटेड बना पाओगे, team को लेकर अगर बनाओगे तो बहुत ज्यादा बन पाएंगे। तो वो हो गया। दूसरा क्या आएगा? Source of profit. बहुत सारे लोगों ने बोला team ही कमा के देने वाली है, तो आप अगर एफर्ट करोगे तो एक लेवल तक आप ग्रो कर पाओगे, लेकिन team एफर्ट करेगी तो और ज्यादा प्रॉफिट हो पाएगा और ज्यादा अर्निंग होगा। फिर बात करते हैं कि team जो है वो आपकी ब्रांड है। इसका मतलब कि आपकी team आप जब नहीं होते हैं तो आपकी कंपनी को वो रिप्रेजेंट करते हैं, और आपकी कंपनी को जब वो रिप्रेजेंट करते हैं कस्टमर के सामने तो वो पर्सन आपके लिए ब्रांड एम्बेसडर हो गया। फिर हम बात करते हैं कि सर्विस जो है वो कोऑर्डिनेट करने वाले, सेल्स करने से पहले भी कुछ प्रोसेस करनी होती है और सेल्स होने के बाद भी कुछ प्रोसेस करनी होती है। आप अकेले सब कुछ नहीं कर सकते, तो आपकी team होगी तो पहले का भी काम बढ़िया होगा और बाद वाला भी बढ़िया होगा। और उसके बाद आता है source of new idea and suggestion. आपकी team आपसे बेहतर आइडिया आपकी कंपनी को ग्रो करने के लिए दे सकते हैं। बकायदा ये है weekly meeting, monthly meeting, quarterly meeting करके क्या आप अपनी team से आइडिया सजेशन मांग रहे हो?
अगर मांगोगे तो मिलेगा, नहीं मांगोगे नहीं देंगे, क्योंकि उनको एक डर होता है, ऑनर मेरे बारे में क्या सोचेगा, या ऑनर को मैं ये बोलूं या ना बोलूं। उस डर को हटाना है। क्लियर? तो ये सारी चीजें अगर अचीव हो रही है आपकी team के हिसाब से, तो आपकी team आपके लिए क्या होनी चाहिए? और अगर आप एसेट अपनी team को मानते हो तो अगला सवाल आपको अपने आप को पूछना है कि उसके हिसाब से क्या आप अपने लोगों के साथ जो एक्टिविटी एज अ एसेट्स आपको करनी चाहिए, क्या वो चीजों की प्रैक्टिस आप कर रहे हो? हाँ या ना, आपको आंसर देना है। मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगा। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर आप लोगों के लिए रहेगा, am I thinking taking care of my team emotionally and financially? क्या हम अपनी team की इमोशनल और फाइनेंशियल टेक केयर कर रहे हैं? अगर हाँ तो समझना आप अपनी team को एसेट मान रहे हो, बाकी खाली अच्छा लगने के लिए आप बोल रहे हो। दूसरा क्वेश्चन आपको पूछना है, am I providing him training and development for this growth? क्या मैं मेरी team के ग्रोथ के लिए उनको लगातार ट्रेनिंग दे रहा हूं, गाइडलाइन प्रोवाइड कर रहा हूं जिनसे वो ग्रो करे, वो आगे बढ़े? अगर हाँ तो समझना आपके लिए वो एसेट है और आप एसेट मान रहे हो, बाकी आप खाली बोल रहे हो, कर नहीं रहे हो कुछ। फिर सवाल ये आता है, am I monitoring and guide him for his career? क्या मैं उनको मॉनिटर कर रहा हूं, क्या मैं उनको गाइड कर रहा हूं, क्या मैं उनको गाइडलाइन प्रोवाइड करवा पा रहा हूं जहां से वो अपने करियर में ग्रो करे? जिस दिन वो आए थे उस लेवल के ऊपर और पांच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, एक साल अगर हो गया है तो क्या उसके अंदर कोई चेंजेस, बदलाव आपको दिख रहा है? तो वो करने की जिम्मेदारी आपकी है। Am I thinking about him family? क्या आप जानते हो आपकी team में काम करने वाले लोगों का परिवार कैसा है, उस परिवार में कितने लोग हैं, कौन क्या कर रहा है? क्या ये सारी चीजों के ऊपर कभी आपने वर्कआउट किया? क्या आपने अपने team को फैमिली मेंबर गिना? और लास्ट में क्वेश्चन आता है, क्या आपके पास लिखित में लिखा हुआ है आपकी team के गोल और सपने क्या है? अगर आपको पता है उसकी सक्सेस की चाबी क्या है तो वो आपको देंगे आपके सक्सेस की चाबी। सिंपल चीज अगर मैं बोलूं तो गिव एंड टेक होता है, जो आप दोगे वो आपको मिलेगा। आपको अपना विजन पूरा करना है, यस या नो? तो आपको अपनी team के गोल पूरे करने पड़ेंगे। अगर वो हो गए तो आपके सपने पूरे होने ही है, सिंपल है।
प्रॉब्लम आ रहा है।
यस सर।
प्रॉब्लम प्रॉब्लम ये आ रहा है कि જેને जैसे आपने पूछा कि સ્ટાફ को આપણે સ્ટાફને પૂછવું પડે કે તમારું વિઝન મિશન અમને લેખિતમાં આપો, શું છે તમારા ગોલ મિશન? તો સ્ટાફ ત્યાં અચકાય છે કે મારું વિઝન મિશન સરને કેમ દેવું એમ. અમુક વ્યક્તિને એવો મન સંકોચ સ્ટાફને.
उससे पहले, उससे पहले एक बॉन्डिंग बनाना जरूरी है, क्योंकि कोई भी बंदा अपनी जिंदगी की जो किताब है वो आपके सामने खोल नहीं पाएगा।
યસ.
तो वो खोलने से पहले एक बॉन्ड बनना जरूरी है, और वो बॉन्ड बनने के बाद एक टाइम ऐसा आएगा जिस टाइम पर ये चीजें आप पूछ सकते हो। अगर आज आपके पास आपकी team के सपने लिखित में हैं या अगर आपके पास वो नोट किए हुए हैं, इसका मतलब आपको ये समझकर चलना है आप अपनी team को ग्रो करवा रहे हो और उसकी तैयारी आपके पास है, क्योंकि इसके बाद इसका प्लानिंग आपके पास होना चाहिए, वो अचीव कैसे होगा। गुरुकुल की team में काम करने वाला एक शख्सियत, एक पर्सन इस तरीके से गुरुकुल के साथ आज से पांच साल पहले जुड़ा था कि उसके पास कुछ नहीं था, वो अपना परिवार और गांव छोड़कर यहां स्पेशल आया था गुरुकुल के ऊपर भरोसा रख के, और बोला था कि मुझे मेरी जिंदगी में कामयाब होना है। मैंने बोला कामयाब होने के लिए आपके ड्रीम क्या है बताओ। उसने बोला मोबाइल, तो वो उसको गुरुकुल से मिला। उसने बोला गाड़ी, वो भी उसको गुरुकुल से मिला। उसने बोला अब शादी की तैयारी, तो वो तैयारी के लिए भी गुरुकुल ने उसको सपोर्ट किया। और आज वो गुरुकुल का डायरेक्टर है राजकोट का। ये पांच साल की उस पर्सन की जर्नी है जो जीरो से उसने शुरू किया था, आज इस कंपनी का ऑनर है एक ब्रांच का। तो क्या इस तरीके से जर्नी आपने अपनी जिंदगी में आपके लोगों के साथ बनाए हैं? तो सिंपल सवाल है, लोग आपको जिंदगी देंगे क्यों, पांच साल देंगे क्यों, दस साल देंगे क्यों? क्योंकि उनके भी तो सपने हैं, उनके भी तो गोल है, उनको भी तो कुछ करना है। तो अगर उनको जो करना है वो करने में अगर आपने मदद कर दी तो आपको जो चाहिए वो आपको दिला देगा। प्रैक्टिकल एग्जांपल में सा-, साथ आप लोगों को ये क्लियर कर रहा हूं। तो ये चीजें आपको क्लियर होनी जरूरी है। क्या अब हम बोल सकते हैं कि हमारी team को हम एसेट मानते हैं? आज भी हम अपनी team को लायबिलिटी ही मानते हैं। इसलिए सैलरी जो आती है ना, वो कहां होती है अकाउंट में? अकाउंटिंग करते हैं ना, कहां आती है सैलरी?
डेबिट।
और क्रेडिट में प्रॉफिट। तो समझना, भले वो वहां पर हमने लिखा हुआ है खर्चे के हिसाब से, लेकिन उसके अंदर जो लोग हैं ना, वो आपकी सबसे बड़ी एसेट्स है।